हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि यूजीसी NET JRF का जो लेटर होता है या कहें जो सर्टिफिकेट होता है उसका वैलिडिटी कितने ईयर का होता है। आपको बताते हैं, जो यूजीसी नेट एग्ज़ाम होता है तो जितने स्टूडेंट होते हैं टोटल उसके छः परसेंट लोग का सिलेक्शन होता है नेट के लिए, और छः परसेंट कहा जाए इसी में से कुछ सेलेक्टिव लोगों का कहा जाए छः परसेंट टोटल का अगर नेट में सिलेक्शन होता है तो फिर इस छः परसेंट को अगर होल हंड्रेड परसेंट माना जाए तो इसी हंड्रेड परसेंट में तीन से सिक्स परसेंट का अगेन जो टॉप के स्टूडेंट होते हैं उनका सिलेक्शन होता है जेआरएफ के लिए, यानी जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए। और ये फेलोशिप किस लिए दी जाती है? ये दी जाती है पीएचडी करने के लिए, यानी कि जो लोग पीएचडी में एडमिशन ले लेते हैं उनका रिसर्च अच्छे से कंप्लीट हो जाए उसके लिए हर महीने आपको गवर्नमेंट पैसे देती है आपको, जिससे कि आपका रिसर्च वर्क बेहतर तरीके से पूरा हो जाए। तो ये कितने ईयर के लिए वैलिड होता है जेआरएफ का आपका लेटर? तो आपको बता दें कि ये थ्री ईयर के लिए वैलिड होता है, यानी कि अगर आपका सर्टिफिकेट रिलीज कर दिया गया है, आपका लेटर आपको मिल गया है, तो उस पर डेट मेंशन होता है और उस डेट से तीन साल के अंदर किसी भी विश्वविद्यालय में अगर आप पीएचडी में एडमिशन ले लेते हैं तो हर महीने आपको अगर नॉन साइंस कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको तीस से पैंतीस हज़ार पर महीने मिल जाएगा, ठीक है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए। और दो साल बाद आपको एसआरएफ यानी रिसर्च फेलोशिप मिलेगा तीसरे साल से, ठीक। अगर आप कहें साइंस कैटेगरी से आते हैं आपका सब्जेक्ट, तो आपको कम से कम पैंतीस से चालीस हज़ार पर महीने आपको दे दिया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से, और दो साल के लिए जूनियर रिसर्च फेलोशिप होता है और आगे आपका ये एसआरएफ हो जाता है, यानी सीनियर रिसर्च फेलोशिप हो जाता है और पैसे आपके और बढ़ जाते हैं। तो आपके साइंस कैटेगरी के लिए पैंतीस से चालीस हज़ार और आर्ट वालों को तीस से पैंतीस हज़ार के बीच में ये आपको पैसे दिए जाते हैं। तो आपको अब पता चल गया कि कितने साल के लिए वैलिड होता है आपका जेआरएफ लेटर, और उसके बाद क्या होता है, जेआरएफ आपका लेटर डी एक्टिवेट देखा जाए कर दिया जाता है, उसके बाद आप उसका उपयोग नहीं कर पाएंगे। अगेन आपको एग्जाम देना पड़ेगा नेट का और फिर आपको जेआरएफ क्रैक करना पड़ेगा, जिसके बाद आप पुनः उपयोग कर पाएंगे अपने पीएचडी के लिए, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। इससे जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नहीं लाते हैं, thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।